हेलो गाइस, मैं अमित कुमार, मैं अपने YouTube channel hub study point में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। और यह पीसीएस मंत्रा पर हिंदी जो सामान्य हिंदी का प्रैक्टिस सेट है साठ क्वेश्चन की, यह प्रैक्टिस सेट ट्वेंटी नंबर फोर है। और आप मेरे चैनल Hub Study Point को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह पहला क्वेश्चन, तो ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ठीक है, तो ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द, तो कोढ़न मतलब भी ईर्ष्या होता है, द्वेष मतलब भी होता है, डाह मतलब भी ईर्ष्या का ही पर्यायवाची है, लेकिन उत्कंठा जो है यह इच्छा का पर्यायवाची है। किसका? इच्छा का पर्यायवाची उत्कंठा होता है। ठीक है, तो यहाँ पर डी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। यह ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द नहीं है, बल्कि यह इच्छा का पर्यायवाची शब्द है। निम्नलिखित में से कौन सा वस्त्र का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो यहाँ पे पट, चीर और वसन, ये सभी के सभी आ, आपके वस्त्र के यानी कपड़े के जो है पर्यायवाची हैं। और यहाँ पर जो डी वाला ऑप्शन है, ठीक है, यानी मयूख, तो मयूख का मतलब होता है किरण। मयूख किसका पर्यायवाची है? किरण का जो है पर्यायवाची हो जाएगा, यानी बी वाला हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से कौन सा किरण का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ठीक है, तो यहाँ पर पूछ रहा है कौन सा किरण का पर्यायवाची नहीं है, तो अंशु, मरीच और रश्मि, ये सभी के सभी किरण के पर्यायवाची हैं। लेकिन जो तुषार है, तुषार का मतलब होता है ओस। तुषार का मतलब क्या होता है? ओस। तो यह ओस का पर्यायवाची है, यानी ए वाला हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, जो कि किरण का पर्यायवाची नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा कामदेव का पर्यायवाची शब्द है? ठीक है, तो कामदेव का पर्यायवाची शब्द है, तो यहाँ पे पारिजात, मधुसूदन, अरविंद, मन्मथ। तो मन्मथ यहाँ पे जो डी वाला ऑप्शन है, ठीक है, तो डी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कामदेव का जो पर्यायवाची हो जाएगा वह मन्मथ हो जाएगा। ठीक है, बाकी पारिजात जो है कल्पवृक्ष का है। पारिजात किसका पर्यायवाची है? कल्पवृक्ष का पर्यायवाची है। वहीं मधुसूदन कृष्ण का पर्यायवाची है, तो कृष्ण भगवान का पर्यायवाची मधुसूदन। अरविंद यह कमल का पर्यायवाची है। किसका पर्यायवाची है? कमल का। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित में से आकाश का पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, तो आकाश का यहाँ पे पहला वाला ही आंसर हो जाएगा, व्योम। व्योम का मतलब क्या होता है? आकाश। ठीक है, बाकी यहाँ पर दृग जो दिया है, दृग कहते हैं ना, दृग नयन, यानी आँख का पर्यायवाची है। ठीक है, तो यह आँख का पर्यायवाची हो जाएगा। वहीं मंदाकिनी, चूंकि ये आकाश गंगा है, ठीक है, मंदाकिनी जो है आकाश गंगा का पर्यायवाची हो जाएगा। ठीक है, कहते हैं ना हमारी जो आकाश गंगा कौन सी है? मंदाकिनी। ठीक है, बाकी मंदाकिनी जो है यह अलकनंदा की एक तरह से सहायक नदी है। फिलहाल हम यहाँ पे हिंदी की बात कर रहे हैं। अच्छा, अजीर जो है यह आंगन का पर्यायवाची है। किसका? आंगन का पर्यायवाची क्या होता है? अजीर। तो इस तरह से हमारा आंसर ए वाला हो जाएगा, जो कि आकाश का क्या हो जाएगा? पर्यायवाची हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा घोड़ा का पर्यायवाची शब्द है? ठीक है, घोड़ा का पर्यायवाची शब्द है। तो यहाँ पे नग, कृषाणु और अटवी ये दोनों अलग अलग हैं। यहाँ पे जो तुरंग है, तुरंग का मतलब होता है घोड़ा, ठीक है, यानी तीव्र गति से चलने वाले को हम क्या कहते हैं? घोड़ा कहते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर हो जाएगा वह बी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बाकी यहाँ पे जो नग दिया है, नग जो है यह पर्वत का पर्यायवाची है। किसका? पर्वत का। और कृषाणु अग्नि का पर्यायवाची है। अग्नि का क्या होता है? कृषाणु होता है। वहीं अटवी का अगर कहें तो यह जंगल यानी वन का पर्यायवाची है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ये रहा। निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यायवाची की दृष्टि से अन्य से भिन्न है? अन्य से भिन्न है। तो महीधर, मेरु और तुंग, ठीक है, तो महीधर, मेरु और तुंग ये सभी एक ही पर्यायवाची को इंडिकेट करते हैं। ठीक है, यह किसके पर्यायवाची है? तो अभी हमने बताया था। ठीक है, तो जो महीधर है, मेरु है, तुंग है, ये सभी के सभी पर्वत के पर्यायवाची है। किसके हैं? पर्वत के। बाकी यहाँ पे जो भूषण दिया हुआ है, ठीक है, भूषण का मतलब गहना, आभूषण, ठीक है, यानी एक तरह से आप कह सकते हैं यह जो है गहना का पर्यायवाची है। ठीक है, तो बाकी सभी पर्वत के यानी महीधर, मेरु, तुंग पर्वत के पर्यायवाची हैं। भूषण किसका हो जाएगा? गहना का। तो हमारा आंसर भी सी हो जाएगा, क्योंकि बाकी ये सभी से भिन्न है। चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यायवाची की दृष्टि से अन्य सभी से भिन्न है? ठीक है, तो अन्य सभी से भिन्न है। तो यहाँ पे सुख, कीर और सुआ, सुख, कीर और सुआ, ये तीनों के तीनों जो है तोता के पर्यायवाची हैं। किसके? तोता के। तो सुख मतलब तोता है, तो तोता होता है, कीर और सुआ भी तोता के ही पर्यायवाची हैं। लेकिन यहाँ पे जो द्रुम दिया हुआ है, ठीक है, इसका मतलब होता है वृक्ष। तो द्रुम किस, द्रुम का मतलब वृक्ष, यानी वृक्ष का पर्यायवाची हो जाएगा। इस तरह से हमारा आंसर सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यायवाची की दृष्टि से अन्य सभी से भिन्न है? ठीक है, तो अन्य सभी से कौन सा यहाँ पर भिन्न है? समीर, मारुत और प्रभंजन। ठीक है, तो समीर, मारुत, प्रभंजन ये सभी के सभी किसके हैं? हवा यानी पवन के। ठीक है, तो हवा यानी पवन के पर्यायवाची हैं। और यहाँ पर जो केतन दिया हुआ है, तो केतन, ये केतन का मतलब होता है ध्वज यानी झंडा। ठीक है, ध्वज या झंडा का पर्यायवाची हो जाएगा। इस तरह से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? बी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, पर्यायवाची की दृष्टि से निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है?
यश का कीर्ति बिल्कुल सही है, तो यश मतलब कीर्ति पर्यायवाची है। मध्य का आसव यह भी सही है। यमुना का रविसुत, ठीक है, तो यहाँ पे रविसुत यमुना का पर्यायवाची नहीं है। रविसुत का मतलब होता है घोड़ा। रविसुत जो है यमुना का पर्यायवाची नहीं है, बल्कि यह किसका पर्यायवाची है? घोड़ा का पर्यायवाची है। ठीक है, रविसुत का मतलब होता है घोड़ा। तो यहाँ पे ये बेमेल है, यानी यही हमारा आंसर भी हो जाएगा। बाकी वर्षा का पावस यह बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, जो कि अन्य से मतलब ये सुमेलित नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन ये रहा आपके सामने। सभी मिलकर, सभी मिलकर स्कूल जाता है वाक्य का शुद्ध रूप होगा। ठीक है, तो सभी मिलकर स्कूल गए, सभी मिलकर स्कूल गए, ठीक है, स्कूल गए ये नहीं होना चाहिए, गलत है। सभी मिलकर साथ स्कूल जाते हैं, तो मिलकर साथ एक साथ नहीं लिखा जाएगा, यह भी गलत है। सभी मिलकर स्कूल जाते हैं, बिल्कुल सभी मिलकर स्कूल जाते हैं, यह बिल्कुल करेक्ट है। तो इस वाक्य का यह बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा, इसमें गए जो है, ठीक है, इसलिए गए, गए का मतलब ये पास्ट हो जाता है, जबकि यहाँ पे लिखा है सभी मिलकर स्कूल जाता है, मतलब ये वर्तमान की बात करता है। ठीक है, तो जो पहला वाला सेंटेंस है सभी मिलकर स्कूल गए, तो ये पास्ट की बात करता है, तो पास्ट की बात हमको नहीं करनी है। सभी साथ स्कूल जाते हैं, ठीक है, तो सभी मिलकर स्कूल जाते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। सभी साथ स्कूल, साथ नहीं शब्द होना चाहिए, यहाँ पर गलत है। सी वाला आंसर यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से वापस लौटे। ठीक है, तो श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से वापस लौटे। ठीक है, तो वापस लौटे, तो देखो वापस लौटे शब्द नहीं होना चाहिए। ठीक है, लौटे का मतलब ही होता है कि वापस होना। ठीक है, तो वापस यहाँ पे भी वही गलत है। ठीक है, यहाँ पे ये नहीं होना चाहिए। श्री राम चौदह वर्ष बाद वन से वापस लौटे, फिर वही है। श्री राम चौदह वर्ष के बाद वन से लौटे, बिल्कुल परफेक्ट है। वापस और लौटे एक साथ नहीं होना चाहिए, इसलिए ये गलत है। ठीक है, तो डी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जीवन और साहित्य का घोर संबंध है, वाक्य का शुद्ध रूप कौन सा है? ठीक है, तो इस वाक्य का शुद्ध रूप कौन सा होगा? जीवन और साहित्य में निकट संबंध है, तो निकट नहीं होना चाहिए बल्कि घनिष्ठ होता है ना। जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध है, बिल्कुल परफेक्ट है। घनिष्ठ शब्द होता है, पास, परस्पर और निकट शब्द यूज नहीं होते हैं, घनिष्ठ संबंध। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? ठीक है, उसने अपनी कमाई का अधिका-, अधिकांश भाग गंवा दिया है। ठीक है, अधिकांश भाग गंवा दिया है, वह अपनी कमाई का अधिकांश भाग गंवा बैठा। उसने कमाई का अधिकांश भाग गंवा डाला, उसने अपनी कमाई का अधिकांश, अधिकांश गंवा दिया।
ठीक है, उसने अपनी कमाई का अधिकांश भाग गंवा दिया, अधिकांश भाग गंवा दिया है, उसने अपनी कमाई का अधिकांश गंवा दिया। तो यहाँ पे डी वाला होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर उसने अपनी कमाई का अधिकांश गंवा दिया, अधिकांश गंवा दिया मतलब अधिकांश भाग गंवा दिया है ना, उसने अपनी कमाई का अधिकांश भाग गंवा दिया, ऐसा शब्द होना चाहिए। तो यहाँ पे भी मुझे लगता है कि यहाँ पे भाग होना चाहिए, है ना, अधिकांश, अधिकांश भाग गंवा दिया, ठीक है। या ये भी अगर यूज हम नहीं करते हैं तो भी परफेक्ट है, क्योंकि अधिकांश का मतलब हो गया अधिक से अधिक अंश, है ना, यानी अधिक से अधिक अंश क्या कर दिया, गंवा दिया, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे डी वाला आंसर सही है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? यह आपकी अनाधिकार चेष्टा है, तो अनाधिकार में यहाँ पे आ की मात्रा है इसलिए ये गलत हो जाएगा, ठीक है। यह आपकी अनाधिकार चेष्टा बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट है, बी वाला हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पे भी वही है, अनाधिकार नहीं होता, अनधिकार होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी वाला हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, वर्तनी की दृष्टि से कौन शब्द शुद्ध है? विवर्त, ज्योत्सना, तो यहाँ पे ज्योत्सना जो लिखा है, ज्योत्सना ऐसे लिखा होता है, ज्योत्सना, ठीक है, आधा सा होता है, यहाँ पे पूरा स लिखा हुआ है इसलिए यह गलत हो जाएगा, ठीक है। विरहणी का, विरहणी में छोटी ही होता है तो यहाँ पे नहीं है जो कि गलत है। और उत्कर्षता नहीं होता है, उत्कर्ष होता है, क्या होता है, उत्कर्ष होता है, तो इसलिए यहाँ पर ये गलत हो जाएगा। हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ए वाला बिल्कुल सही है, उसमें कोई त्रुटि नहीं है। अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। निरपेक्ष बिल्कुल सही लिखा है, अनाधिक अनधिकार बिल्कुल सही लिखा है, पौराणिक, तो यहाँ पे जो पौराणिक शब्द लिखा हुआ है ये गलत है कि पौराणिक ऐसे लिखा जाता है, पौराणिक, ठीक है, छोटी ड़ी होना चाहिए, यहाँ पे बड़ी दिया है इसलिए यह क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो हमारा आंसर भी सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा जो कि अशुद्ध है। बाकी देदीप्यमान बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी का चयन करना है, यानी अशुद्ध वर्तनी आपको यहाँ पे चूज करना है। तो स्वास्थ्य बिल्कुल सही लिखा हुआ है, झज्जर, झज्जर, ठीक है, झज्जर, तो झज्जर ऐसे नहीं लिखा होना चाहिए था, झज्जर जो है कुछ इस तरह से होता है, झज्जर, झज्जर, ठीक है, झज्जर नहीं झज्जर, तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, ठीक है, बी वाला ऑप्शन यहाँ पर क्या है, गलत है। बाकी यहाँ पे बुधवार बिल्कुल सही लिखा हुआ है और उपलक्ष्य भी बिल्कुल सही लिखा है। बाकी यहाँ पे ए, सी और डी तीनों सही लिखे हैं, झज्जर यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, ठीक है, झज्जर होना था, आधा झ और पूरा झ होना चाहिए था, ठीक है। आप मेरे चैनल Hub Study Point को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे। चलिए निम्नलिखित क्वेश्चन नंबर 19, तो ये रहा आपके सामने।
निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। आप सचमुच भाग्यमान हैं, ठीक है, आप सचमुच भाग्यमान हैं, ठीक है, तो यहाँ पे सचमुच जो शब्द है यहाँ पे ये नहीं होना चाहिए का, ठीक है, आप सचमुच भाग्यमान नहीं भाग्यवान होना चाहिए। क्या होना चाहिए? भाग्यवान होना चाहिए, इसलिए गलत हो जाएगा। उनका प्रयत्न निष्फल गया, बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी त्रुटि नहीं है, ठीक है। और गर्मी से पहले बसंत ऋतु होती है, ठीक है, गर्मी से पहले वसंत ऋतु होती है, ठीक है, गर्मी से पहले क्या होती है? वसंत ऋतु होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा गलत हो जाएगा, जबकि अगर हिंदी भाषा में लिखेंगे तो यहाँ व लिखेंगे, है ना, वसंत ऋतु होता है, ऋतु हो, होती है, ठीक है। हिंदी राजभाषा, तो भाषा शब्द यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे ये वाला स होना चाहिए, इसलिए ये गलत है, तो यहाँ पे हमारा बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्द में अशुद्ध वर्तनी का चयन करिए, ठीक है, तो अशुद्ध वर्तनी का चयन करना है। चावल, धुरंधर, गवार, तो यहाँ पे जो गवार शब्द है, ठीक है, गवार नहीं होता बल्कि क्या होता है? गंवार होता है। क्या होता है? गंवार होता है, इसलिए यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो सी वाला आंसर यहाँ पे गलत हो जाएगा, बाकी सभी यहाँ पर शुद्ध वर्तनी है। चले, घरेलू गाय में बहुत ज़्यादा दूध होता है, उक्त वाक्य में है, ठीक है, यहाँ पर कितने विशेषण और कितने विशेष्य हैं इसकी जो है बात कर रहा है। तो अगर देखें बहुत ज़्यादा, तो बहुत और ज़्यादा ये दोनों ही क्या हैं? विशेषण हैं, ये दोनों ही क्या हैं? विशेषण है, ठीक है। घरेलू गाय में बहुत ज़्यादा जो है दूध होता है, तो बहुत और ज़्यादा ये क्या हो गया? विशेषण हो गया, ठीक है। और गाय और जो दूध है, यहाँ पे एक गाय है, इसको रेड कलर से इंडिकेट करता हूँ, यहाँ पे ये जो गाय है और ये दूध है, ये क्या है? दोनों विशेष्य हैं, ये क्या है? विशेष्य हैं, ठीक है। और बहुत ज़्यादा विशेषण, और यहाँ पे ये घरेलू जो शब्द दिया हुआ है यह भी आपका क्या है? विशेषण है। यानी यहाँ पर एक तरह से हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा। अच्छा, ये जो विशेषण है बहुत ज़्यादा, ज़्यादा तो विशेषण है, लेकिन बहुत मतलब ये प्रविशेषण है, मतलब ये दोनों एक ही शब्द आप समझिएगा, ठीक है। ये दोनों जो शब्द हैं एक ही शब्द हैं, ठीक है। ये एक विशेषण हो गया और एक हो गया घरेलू, यानी दो विशेषण है और दो विशेष्य हैं, यानी बी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे जो बहुत और ज़्यादा है ध्यान में रखेंगे, ज़्यादा शब्द तो विशेषण है, बहुत मतलब ये हो गया कि इस विशेषण का भी विशेष विशेषता बताता है कि मतलब और ज़्यादा है, है ना। तो इस तरह से ये प्रविशेषण हो जाता है, और प्रविशेषण मतलब ये ये दोनों एक क्या है, पूरा एक ही विशेषण माने जाएंगे, ठीक है। चलिए, चालीस सेर घी में विशेषण है, ठीक है, चालीस सेर घी में विशेषण क्या हो जाएगा? तो निश्चित परिमाण, भाई चालीस सेर है मतलब निश्चित है, तो निश्चित परिमाण बोधक विशेषण है, यानी ए वाला हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि घी जो है परिमाण में बताएगा, है ना। निम्न में कौन विशेषण शब्द है? सिद्धि, आकर्षण, अध्ययन, मानव। मानव जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ विशेषण हो जाएगा, ठीक है। और इसका जो मानव का विशेष्य बनता है, इसका जो विशेष्य बनेगा वह मनु बनेगा। क्या बनेगा? मनु, ठीक है। बाकी सिद्धि का अगर हम इसका विशेषण बनाए तो सिद्ध का विशेषण बनेगा सिद्ध, और आकर्षण का जो विशेषण बनेगा वह बनेगा आकृष्टि। क्या बनेगा? आकृष्ट। और अध्ययन का जो विशेषण बनेगा वह अधीत बनेगा। क्या बनेगा? अधीत, ठीक है। यहाँ पे मानव शब्द जो है यहाँ पे जो दिया गया है यही एक विशेषण है। चले, मिश्रा जी मेला से सत्तर किलो दाल और बीस किलो आलू और दस किलो प्याज लेकर आइए। मिश्रा जी मेला से सत्तर किलो दाल, बीस किलो आलू और दस किलो प्याज लेके आइए। उक्त वाक्य में कुल कितने विशेषण हैं? ठीक है, कुल कितने विशेषण हैं? तो सत्तर किलो दाल, ठीक है, यहाँ पे जो विशेषण है तो संख्यावाचक जो है विशेषण है, एक तो सत्तर किलो, बीस किलो और दस किलो, ठीक है, यानी कुल मिलाकर यहाँ पर कुल कितने विशेषण हैं? तो कुल तीन विशेषण हैं, ठीक है। और वो भी कैसे विशेषण है? ये सभी संख्यावाचक विशेषण है, ठीक है। चले, सुमेलित नहीं है, एक तरफ विशेष एक तरफ विशेषण दिया हुआ है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको चूज करना है। तो पंजाबी का पंजाब, तो पंजाबी का पंजाब नहीं, यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। पंजाबी जो है गुणवाचक विशेषण है। पंजाबी क्या है? गुणवाचक विशेषण है जो स्थान विशेष की विशेषता बताता है, है ना। तो पंजाबी का पंजाबी क्या है? गुणवाचक विशेषण है, ठीक है। तो विशेषण और ये इधर होना चाहिए था, ठीक है, पंजाब विशेष से होना चाहिए था, ये इधर होना चाहिए, तो उल्टा दे दिया है, ठीक है, तो इसलिए क्रम गड़बड़ हो गया, ठीक है। बाकी सुंदरता सुंदर, क्रय का क्रीत हो गया, स्वर्ण का स्वर्णिम हो गया, ठीक है, बाकी सब सही है। ए वाला यहाँ पे जो दिया है ये गलत हो जाएगा, ठीक है। पंजाबी जो है विशेषण शब्द है। चले अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विशेषण है? सफल, प्रेमी, बिल्कुल प्रेमी यहाँ पे क्या है? विशेषण है। बाकी सफल जो है विशेष है, भलाई और अधर्म ये सब विशेष हैं। प्रेमी यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर विशेषण है। चले क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्न में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है?
लोभी, सिद्धांत। सिद्धांत जो है विशेषण नहीं है, क्योंकि सिद्धांत का जो विशेषण बनता है वह सैद्धांतिक होता है। क्या बनता है? सैद्धांतिक। इसका विशेषण सैद्धांतिक होता है, ठीक है। बाकी लोभी जो है विशेषण है, सैंधव भी विशेषण है और नागरिक भी आपका यहाँ पर विशेषण शब्द है। शेरू शर्मा जी का पालतू कुत्ता है। शेरू शर्मा जी का पालतू कुत्ता है। निम्न में मुख्य विशेषण है, तो इसमें से सबसे मुख्य विशेषण यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो जो कुत्ता है वो कैसा है? पालतू। पालतू का मतलब पालतू कुत्ता है, यानी विशेषता बताता है हमारा जो कुत्ता है वह पालतू है। तो डी वाला हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इक्कीसवां में कौन सा विशेषण है? तो इक्कीसवां है, कहना ना बाईसवें स्थान पे है, चौबीसवें स्थान पे है, यानी क्रमवाचक। क्या हो जाएगा? क्रमवाचक विशेषण। अच्छे लोग सुबह उठते हैं, उक्त वाक्य में विशेषण कौन सा है? तो यहाँ पर जो लोग हैं वो कैसे हैं? अच्छे। अच्छे मतलब यहाँ पर लोगों की विशेषता बताता है कि अच्छे लोग हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो कौन सा विलोम युग्म सुमेलित नहीं है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो सुदिन का कुदिन, सुदिन का कुदिन नहीं होता, सुदिन का जो है दामिनी होता है। सुदिन का क्या होता है? दामिनी। तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, ठीक है। ए वाला ही हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बाकी असन का अनशन सही है, वरिष्ठ का कनिष्ठ भी सही है और अथ का इति भी सही है। बाकी सभी युग्म विलोम युग्म सुमेलित हैं बाकी, ठीक है। ए वाला आंसर गलत हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सुमेलित नहीं है? साहचर्य का अलगाव, बिल्कुल साहचर्य का अलगाव हो जाएगा। ग्रस्त का मुक्त हो जाएगा। सगुण का दुर्गुण, तो सगुण का निर्गुण होता है। सगुण का क्या होता है? यहाँ पे क्या होना चाहिए था? निर्गुण होना चाहिए था, ठीक है। तो सगुण का निर्गुण, अमर का मर्त्य बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो कौन सा विलोम युग्म सुमेलित नहीं है? आदृत का तिरस्कृत बिल्कुल सही है। उद्धत का विनीत होता है, बिल्कुल सही है। उपमेय का अनुपादेय नहीं होता है, उपमेय का उपमान होता है। यहाँ पे क्या होना चाहिए था? उपमान होना चाहिए था, इसलिए गलत हो जाएगा। तो सी वाला हमारा आंसर करेक्ट है। बाकी रिद्धि का विपन सही है। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे कौन सा विलोम युग्म सुमेलित नहीं है? उर्वर का उसर सही है, ईशान का नैऋत्य सही है, उन्मूलन का रोपण यह भी सही है, यथार्थ का आर्जव, यथार्थ का जो आर्जव नहीं होता बल्कि यहाँ होना चाहिए था कल्पित। क्या होना चाहिए था? कल्पित या फिर आदर्श, ठीक है, कल्पित या आदर्श यथार्थ का। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो कृपण का उदार सही है, ठीक है। गृहस्थ का ब्रह्मचर्य यह भी सही है। गुणाढ्य का गुणहीन यह भी सही है। उद उद्भव का अनुदात्त, तो उद्भव का अनुदात्त नहीं होता, यहाँ पे होना चाहिए था अवसान। क्या होना चाहिए था? अवसान, ठीक है। तो उद्भव उद्भव का क्या हो जाना चाहिए था? अवसान, ठीक है। तो डी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, जो कि सही सुमेलित नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सही सुमेलित नहीं है? घातक का रक्षक सही है। झंकृत का दृढ़, तो झंकृत का दृढ़ नहीं होता, निस्तब्ध होता है। क्या होता है? निस्तब्ध, ठीक है, इसका होता है निस्तब्ध। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होना चाहिए था? निस्तब्ध होना चाहिए था, ठीक है, निस्तब्ध। बाकी यहाँ पे सभी सही हैं, ठीक है। तुष्ट का रुष्ट हो जाएगा, दाखिल का खारिज हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से असीम का विलोम शब्द है, ठीक है। तो असीम का विलोम शब्द होता है ससीम, यानी सी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। शब्द और उनके विलोम के संदर्भ में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? गृहीत का व्यक्त सही है, गुरुत्व का लघुत्व होता है, आकीर्ण का साकीर्ण, ठीक है। तो यहाँ पर आकीर्ण का विलोम जो है वो साकीर्ण नहीं बल्कि विकीर्ण होता है। क्या होता है? विकीर्ण। तो यहाँ पे विकीर्ण शब्द होना चाहिए था, ठीक है, विकीर्ण। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। बाकी क्रोध का तो क्षमा होता है। शब्द और उनके विलोम शब्द के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सही सुम, सही सुमेलित नहीं है? अर्जित का उपलब्ध, तो अर्जित का उपलब्ध नहीं होता है, अनर्जित होता है। क्या होता है? अनर्जित, ठीक है, तो अनर्जित होता है, तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। बाकी यहाँ पे आदोष का सदोष सही है, अवेच्छा का अनुवेच्छा भी सही है, आलोक का तिमिर बिल्कुल सही लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो गया? हमारा आंसर हो गया ए वाला करेक्ट आंसर, जो कि सही सुमेलित नहीं है। उन्मूलन का विलोम शब्द है, तो उन्मूलन का विलोम शब्द होता है आरोपण, ठीक है। उन्मूलन का मतलब क्या होता है? आरोपण। आरोपण का मतलब वही रोपण, ठीक है, रोपण कहिए चाहे आरोपण कहिए। खाने से बचा हुआ झूठा भोजन के लिए एक शब्द है, तो खाने से बचा हुआ जो भोजन होता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे कहा जाता है उच्छिष्ट, यानी बी वाला हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो खाने से बचा हुआ जो जूठा भोजन होता है उसे क्या बोलते हैं? उच्छिष्ट कहते हैं। और यहाँ पे जो बुभुक्षा है तो यह होता है खाने की इच्छा, इसका मतलब क्या होता है? खाने की इच्छा, ठीक है, तो उसे हम बोलते हैं बुभुक्षा, ठीक है। और पिष्टपेषण का मतलब होता है कही हुई बात को बार बार कहना, ठीक है, कही हुई बात को बार बार कहना, बार बार कहना, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? पिष्ट पेषण, ठीक है। और निसंग का मतलब होता है किसी के साथ संबंध न रखने वाला, ठीक है, किसी के साथ संबंध न रखने वाले को हम क्या बोलते हैं? निसंग कहते हैं, ठीक है। चले, जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव जैसा है के लिए एक शब्द है, तो उसके लिए कहा जाता है स्त्रायण, ठीक है, क्या कहा जाता है? स्त्रायण। जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव जैसा हो उसको हम क्या बोलते हैं? स्त्रायण कहते हैं, ठीक है। वहीं असूर्य पश्या का मतलब होता है जो स्त्री सूर्य भी न देख सके, जो स्त्री सूर्य न देख सके, न देख सके तो उसे हम बोलते हैं असुरपश्या, ठीक है। और प्रियदर्शी का तो मतलब आप समझते हैं जो देखने में क्या हो, प्रिय हो, जो देखने में प्रिय लगे या प्रिय हो, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं? प्रियदर्शी। और समदर्शी का तो मतलब जो सबको समान भाव से देखे, जो सबको समान भाव से देखे, ठीक है, समान भाव से देखे उसे हम क्या बोलते हैं? समदर्शी। पंद्रह दिन में एक बार होने वाले के लिए एक शब्द है, तो पंद्रह दिन में एक बार होने वाले एक शब्द को हम क्या बोलते हैं? मासिक। क्या कहा जाता है? मासिक कहा जाता है, ठीक है। यानी पंद्रह दिन में एक बार होने वाले शब्द को जो कहा जाता है तो उसे कहा जाता है, ठीक है, मासिक। पंद्रह दिन में, नहीं नहीं पाक्षिक बोलते हैं, ठीक है, मासिक नहीं कहा जाता। क्या बोला जाता है? यहाँ पे ए वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। पाक्षिक का मतलब होता है जो पंद्रह दिन में एक बार हो, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है? पाक्षिक कहा जाता है। माह में जो एक बार हो तो उसे मासिक कहा जाता है। त्रैमासिक का मतलब तीन महीने में एक बार हो तो उसे त्रैमासिक, ठीक है। अब पंद्रहत शब्द नहीं तो यहाँ पे पंद्रहत शब्द जो है ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है। चले अगला क्वेश्चन, दो लोगों के बीच परस्पर होने वाली बातचीत के लिए एक शब्द है, तो उसके लिए एक शब्द होता है कथोपकथन। क्या कहा जाता है? कथोपकथन, यानी दो लोगों के बीच परस्पर बातचीत होने वाली को शब्द क्या कहा जाता है? कथोपकथन। और कथित का मतलब होता है जो कहा गया हो, कथित का मतलब जो कहा गया हो, ठीक है, जो कहा गया हो उसके लिए हम क्या कहते हैं? कथित। और कानीन का मतलब जिसका जन्म अविवाहित कन्या के गर्भ से हुआ हो, ठीक है, ठीक है, यानी अविवाहित कन्या से गर्भ लेने वाले बच्चे को हम क्या बोलते हैं? कानीन कहा जाता है। और किंवदंती का मतलब होता है जो बात पूर्व काल से लोगों से सुनकर प्रचलित हुई हो उसे हम किंवदंती कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने।
जिस स्त्री के एक ही संतान होकर फिर कोई संतान न हुई हो के लिए एक शब्द है, तो उसके लिए एक शब्द कहा जाता है काकबंध्या, यानी सी वाला हमारा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, यानी जिस जिस स्त्री के एक ही संतान हो फिर कोई संतान न हो, दूसरा बच्चा न हो, तो उसे काकबंध्या कहा जाता है। ठीक है, और क्रीत का मतलब होता है जिसे खरीद लिया गया हो। ठीक है, जिसे खरीद लिया गया हो तो उसे हम क्या बोलते हैं, तो उसे कहा जाता है क्रीत। ठीक है, और यहाँ पे जो कुच्छी भर है, कुच्छी भर का मतलब होता है केवल पेट भरने वाला, केवल पेट भरने वाला, तो केवल पेट भरने वाले को हम क्या बोलते हैं, कुच्छी भर बोलते हैं। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, जिसके सिर पर बाल न उगे उसके लिए एक शब्द होगा, तो उसके लिए कहा जाता है खलवाट। क्या कहा जाता है, खलवाट कहा जाता है। खलवाट का मतलब जिसके सिर पर बाल न उगे। और यहाँ पर जो खेचर शब्द दिया हुआ है, ठीक है, तो खेचर का मतलब होता है जो नभ में चलता हो, यानी आकाश में, है ना, जो नभ में चलता हो यानी आकाश में चलता हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं, खेचर कहते हैं। ठीक है, और गुरुघ्न का मतलब होता है गुरु की हत्या करने वाला व्यक्ति, गुरु की हत्या करने वाला व्यक्ति, करने वाले व्यक्ति को हम क्या बोलते हैं, गुरुघ्न कहते हैं। और चंपू का मतलब गद्य पद्य मिश्रित काव्य, ये मैंने इसको पहले भी वीडियो में चर्चा किया हुआ है। तो गद्य पद्य मिश्रित यानी जिसमें गद्य पद्य दोनों एक साथ हों, ठीक है, तो ऐस उसे हम क्या बोलते हैं, चंपू कहते हैं। चलिए, अनुसृति शब्द के लिए एक वाक्य है, तो अनुसृत शब्द के लिए एक वाक्य होता है परस परंपरा से सुना हुआ। ठीक है, परंपरा से सुना हुआ को क्या कहा जाता है, अनुसृत कहा जाता है। ठीक है, और जो सुनने योग्य है तो उसे हम बोलते हैं श्रव्य कहते हैं। क्या बोलते हैं, श्रव्य कहते हैं। ठीक है, और जो कानों को सुनने में कटु लगे उसे कर्ण कटु कहते हैं। क्या कहते हैं, कर्ण कटु। ठीक है, कर्ण कटु कहते हैं। ठीक है, और सुनकर भी ना सुनने ना सुनने का नाटक करना, तो सुनकर भी ना सुनने का नाटक करने को अनु अनसुना कहते हैं, है ना, कहते हैं ना अनसुना कर दिया सुनकर भी। नित्य दीन दुखियों को भोजन देने की व्यवस्था के लिए एक शब्द है, तो उसके लिए कहा जाता है सदावर्त कहा जाता है। क्या कहा जाता है, सदावर्त। और वहीं स्वदेश का मतलब होता है पसीने से उत्पन्न होने वाला, पसीने से उत्पन्न होने वाला, तो उसे क्या कहा जाता है? स्वदे स्वे स्वे सॉरी स्वेदज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वेदज कहा जाता है, ठीक है। और त्रियामा का मतलब रात्रि का तीसरा पहर, रात्रि का तीसरा पहर, ठीक है। तो रात्रि का जो तीसरा पहर होता है उसे हम क्या कहते हैं? त्रियामा, ठीक है। और संपूर्ण समाज से संबंधित जो होता है उसे बोलते हैं समष्ट मूलक। चलिए अगला क्वेश्चन। तो इस तरह से हमारा आंसर कौन सा है? बी वाला करेक्ट हो जाएगा। वह काव्य जिसका अभिनय किया जाए के लिए एक शब्द है, तो उसके लिए एक शब्द हो जाएगा रूपक। वह काव्य जिसका अभिनय किया जाए उसे हम क्या बोलते हैं? रूपक कहते हैं, ठीक है। वर्धमान का मतलब होता है जो बढ़ रहा हो, जो बढ़ रहा हो उसके लिए क्या कहता है? वर्धमान। मद्यप का मतलब है जो शराब का आदि हो, मद्य का मतलब समझ ना, मद्य, मद्य मतलब शराब, तो जो शराब का आदि हो उसे हम क्या बोलते हैं? मद्यप कहते हैं। और यथाशक्ति का मतलब जो शक्ति से भरा हो, ठीक है, शक्ति से भरा हो यथाशक्ति। चले, रिक्त शब्द के लिए एक वाक्य है, ठीक है। तो रिक्त शब्द के लिए होता है उत्तराधिकारी से मिली जायदाद, यानी डी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा, उसे हम रिक्त बोलते हैं, ठीक है। और जो कुछ लाभ पाने की जो इच्छा होती है, जो चाह होती है, उसे लिप्सा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लिप्सा कहते हैं, ठीक है। और युद्ध करने की जो प्रबल इच्छा होती है उसे हम बोलते हैं युयुत्सा, ठीक है। क्या बोलते हैं? युयुत्सा। चलिए, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो यहाँ पे तद्भव शब्द आपको ढूंढना है, तद्भव शब्द। तो यहाँ पे जो आंसू है, क्योंकि आंसू का क्या होता है? अश्रु होता है। इसका जो तत्सम बनता है, ठीक है, इसका जो तत्सम बनता है वह अश्रु होता है, यानी ये क्या हो जाएगा हमारा तद्भव। तो हमको तद्भव ढूंढना है। बाकी अक्षर, गोस्वामी और यमुना ये सभी के सभी तत्सम शब्द हैं, ठीक है। तो अक्षर, अक्षर गोस्वामी ये सभी के सभी क्या हैं? तत्सम है। और अक्षर का क्या बनता है? तो आखर बनता है। क्या बनता है? आखर। इसका तद, तद्भव आखर बनता है। और गोस्वामी का जो बनता है वो गोसाई बनता है। क्या बनता है? गोसाई, ठीक है। और यमुना का तो जमुना हो जाता है, ठीक है। यमुना का क्या हो जाता है? जमुना। जमुना या यानी य का क्या बन जाता है? ज तद्भव में, ठीक है। यह निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है? ठीक है, तद्भव शब्द कौन सा है? बच्चा, काश, रोम, शब्द। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर हो जाएगा वो ए वाला आंसर हो जाएगा। बच्चा जो है यह कैसा शब्द है? तो बच्चा जो शब्द है यह आपका तद्भव शब्द है, क्योंकि बच्चा का जो बनता है तत्सम वह वत्स बनता है। बच्चा का तत्सम क्या बनता है? वत्स, ठीक है। बाकी काश, रोम और शब्द ये सभी के सभी क्या है? तत्सम शब्द हैं, ठीक है। अच्छा, काश का जो तत्सम शब्द बनता है, ठीक है, तो वो खांसी बनता है, ठीक है। इसका क्या बनता है? खांसी।
इसका अगर हम तद्भव बनाएं कास का तो क्या बन जाएगा? खांसी बन जाएगा। और रोम का जो तद्भव होता है वह रोआ होता है। क्या होता है? रोआ कहता है ना, रोआ, ठीक है। और शब्द का जो बन जाएगा वह शब्द बन जाएगा। क्या बन जाएगा? शब्द। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गलत युग्म को पहचानिए। ठीक है, तो गलत युग्म का यहाँ पे आपको चूज करना है। करौंदा करम, करम दर्द बिल्कुल सही है, ठीक है, यहाँ पर यह बिल्कुल सही है। खिचड़ी कृसर ये भी सही है। गठना ग्रंथन ये भी सही है। चमगादड़ चत्वर, चमगादड़ जो है कि तद्भव है और इसका जो चमगादड़ का तत्सम जो बनता है वह चर्म चटक बनता है। क्या बनता है? चर्म चटक बनता है। तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, चत्वर नहीं होना चाहिए। और चत्वर यह जो है तत्सम है और इसका जो तद्भव बनता है चबूतरा बनता है। क्या बनता है? चबूतरा, ठीक है। तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, डी वाला आंसर गलत है। तद्भव से तत्सम बने सही युग्म को पहचानिए। तो पहले तद्भव फिर तत्सम ध्यान में रखें, तो पहले तद्भव होना चाहिए फिर तत्सम होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे पुरुषार्थ पुरुषार्थ, ठीक है, पुरुषार्थ और तो पुरुषार्थ पुरुषार्थ यहाँ पर तद्भव से तत्सम का जो युग्म है, अच्छा सही युग्म को आपको पहचान करना है, ठीक है। तो यही हमारा बिल्कुल सही है। बाकी भतीजा भारतज्य, ठीक है, भतीजा का भारतज्य नहीं होता है, भारतज्य शब्द गलत दिया हुआ है, भातृज्य होता है। क्या होता है? भ्रातृज्य होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर ये होना चाहिए था, तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> और खाट का खटवा होता है, ठीक है, यहाँ पे खाट होना चाहिए, खटवा होता है उसका, खाट का खटवा होता है, ठीक है। और सजाना का सज्जापन होता है, सरजोना सज्जापन, ये बिल्कुल गलत है यहाँ पर। तो यहाँ पे हमारा आंसर ए वाला करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तो तद्भव शब्द को आपको यहाँ पे चयन करना है। आशीष, कार्य, केस, ठीक है। तो जो केस शब्द है, ठीक है, केस का जो तत्सम बनता है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें अक्सर लड़के गल, गलत हो जाते हैं, बस केवल मात्रा का ही अंतर होता है। ये केस जो है ये तत्सम है, ठीक है, और ये जो केस दिया हुआ है, ठीक है, तो केस जो है तद्भव शब्द, यहाँ पर तद्भव शब्द का हमको चयन करना, तो सी वाला हमारा आंसर है। ये केस तद्भव है और ये इसका तत्सम क्या बनता है, ये केस में केवल बड़ा वाला सा आ जाता है यहाँ पर, है ना। और बाकी आशीष जो है, आशीष का, आशीष का, आशीष कार्य और अग्नि यहाँ पे जो दिए हैं, ठीक है, इनके जो तद्भव बनते हैं, तो आशीष, आशीष शब्द जो है तत्सम है और इसका जो बनता है वह आशीष बनता है। क्या बनता है? आशीष बनता है, ठीक है। कार्य का काज बनता है, कार्य जो है आपका तत्सम है, इसका तद्भव क्या बनेगा? काज बनेगा, ठीक है। इसको ठीक से लिख दे रहे हैं।
काज, ठीक है। और अग्नि जो कि तत्सम शब्द है और इसका क्या हो जाएगा? अग्नि का आग हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, गलत युग्म को पहचानिए। तो एक तरफ तद्भव एक तरफ तत्सम, पहले तद्भव फिर तत्सम है, इसको आपको सही चूज करना है। गलत सॉरी गलत युग्म का चूज करना है। फिटकरी का स्फटिक बिल्कुल सही लिखा हुआ है, पल्ला का पल्लव यह भी सही है। नींबू का निम्ब, तो नींबू का निम, निम्ब नहीं होता, निम्बुक होता है। क्या होता है? निम्बुक, ये होना चाहिए था, तो इसलिए गलत हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। गलत युग्म का हमको चूज करना था। बाकी तलवार का तखारी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम नहीं है? ठीक है, स्फूर्ति, तड़ाग, तो स्फूर्ति और तड़ाग और दीपावली ये सभी सभी तत्सम है। त्योहार जो है ये आपका तत्सम शब्द नहीं है, ठीक है। त्योहार जो है एक तद्भव शब्द है और इसका बनता है तिथिवार, इसका तत्सम क्या होता है? तिथिवार जो है तत्सम शब्द है, तो सी वाला हमारा आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। त्योहार क्या है? तद्भव है और तिथिवार क्या है? तत्सम है। निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम का कौन सा युग्म, कौन सा शब्द जो है सही है? ठीक है, तो पहले तद्भव फिर तत्सम होना चाहिए, ये हमको चूज करना है, ठीक है। तो चौथा का चतुर्थ, तो चौथा यहाँ पे ये क्या हो गया? ये हो गया आपका तद्भव, ये हो गया तद्भव तत्सम, बिल्कुल सही है, पहला ही हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी दूसरा देख लेते हैं, इतना का ईयत, ठीक है, इतना का जो ईयत दिया हुआ है, इतना ईयत, ईयत में बड़ी ई नहीं होती है, छोटी ई होती है, ठीक है, इसलिए ये गलत है। अड़सठ का अष्टजिष्ट, ठीक है, तो अड़सठ का अष्टाजष्टि होता है, क्या होता है? अष्टाजष्टि होता है, ठीक है, इसलिए ये गलत हो जाएगा, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। अच्छा, इकतीस का एकत्रिसंत, ठीक है, तो इकतीस का एक ए होना चाहिए, यहाँ पे ये वाला ए होना चाहिए था, इसलिए गलत है, ठीक है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? ए वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम का कौन सा युग्म सही है? ठीक है, तो चिड़िया का चटर्क बिल्कुल सही है, चिड़िया का चटर्क। पुराना का पुराण, तो पुराना का पुराण नहीं होता है, पूरा पुराना का पुराण, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे फिर से देखें, चिड़िया का जो चटर्क दिया है ये यहाँ पे गलत है, ठीक है। चिड़िया का चटर्क नहीं होता, चटक होता है। चिड़िया का क्या होता है? चटक होता है, चटर्क है यहाँ पे, ठीक है, तो मात्रा नहीं होनी चाहिए, चटक। अच्छा, पुराना का पुराण, ठीक है, बाकी पुरातन भी होता है, ठीक है, तो यहाँ पे बी वाला आंसर करेक्ट है। और पनही का पाहन, पनही का पाहन नहीं होता, पनही का उपाहन होता है, क्या होता है? उपाहन, ठीक है, उप, उपाहन लिख दिया, सॉरी, उपाहन।
ठीक है, उपाहन। और मौसी का मातृजा, मौसी का मातृजा नहीं होता है, मातृस्वसा होता है। क्या होता है? मातृ स्वसा, ठीक है, तो ये होना चाहिए था, यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा बी आंसर गलत हो जाएगा। चलिए इस सेशन का आप सबसे लास्ट क्वेश्चन, आप मेरे चैनल Hub Study Point को जरूर सब्सक्राइब कर लें। लेकिन शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो यहाँ पे तद्भव शब्द पूछा जा रहा है। विसरना, बिल्कुल विसरना ही हमारा हो जाएगा तद्भव, यह बिल्कुल ठीक है, क्योंकि इसका होता है विस्मृत, विसरना मतलब विस्मृत यानी भूल जाना। ठीक है, तो विस्मृत हो जाएगा ये इसका तत्सम। ठीक है, तो विसरना क्या है? तद्भव है, और इसका ये तत्सम हो जाएगा विस्मृत। ठीक है, तो विसरना हमारा तद्भव है। बाकी गुंठन, रिक्त और कटाह, ये सभी के सभी क्या हैं आपके तद सॉरी जो कटाह दिया है, गुंठन दिया है, रिक्त दिया है, ये सभी के सभी आपके एक तरह से तत्सम हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ए वाला, जो कि विसरना क्या है, एक तद्भव शब्द है। ठीक है, तो ये रहा साठ क्वेश्चन की श्रृंखला। आप मेरे चैनल Hub Study Point को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तब तक आप स्वस्थ रहिए, सावधान रहिए। जय हिंद।